परसों की बात है चौकिदार आया और बोला एक ओरत मिलने आई है उसने मेरी और देखा और विनम्रता से मेरा अभिवादन किया मैं बस सोच रहा था ये कौन है साब वो हम बड़ गाउ में रहते हैं आपको थैंक्यू बोला था मुझे क्यों बोला था आपने मेरी बेटी की जान बच्चा ही है साब मैंने? हमारे गाउ में ब्रीज बनवा के पुराना ब्रीज गिर गया था आपने नया बनवाया साब अगर हम समय पर हॉस्पिटल ना पहुशते तो साब हम जैसे लोगों के लिए तो आप भगवान हो साब हम इंजिनियरों का सफर गड़े से शुरू होता है वो गड़ा भरता है और एक सड़क का निर्माण हो जाता है और फिर उसी सड़क के नीचे हमारा नाम और काम दोनों चिप जाते हैं इसलिए वोपल मेरे जीवन का सबसे महतवपूर्ण ख्षन था मैं इंजिनियर बना इस बात का मुझे बहुत कर्व है देश की नीव रखने वाले और प्रगती के सेतु बनाने वाले सभीग इंजिनियरों को हैपी इंजिनियर्स देए